अस्राम अलेकम डियर स्टूडेंट्स आज का हमार अगला टॉपिक है एक्सक्रीशन इनिमल्स हम पाढ़ लेते और आज हमने पढ़ना है नेचर ओफ एक्सक्रीटरी प्रॉड़क्ट इसका मतलब है कि जो और्गनिदम है उनके पास अवेलिबिलिटी ओफ वाटर पानी कितन है और वो जो उनका वे एस्ट मेटीरियल है नाइट्रोगेनिएस मेटीरियल है उसको किस फार्म में रेलीस करेंगे पिछले एक लेक्शर में हमने पढ़़ा था कि जो अमूनिया है वो औरगनिदम अक्सक्रीट करते हैं जिनके पास पानी हो थोड़ा मोड़रेट यानी द इनके पास पानी बहुत ही कम होता है। आज हम इसको ज़रा detail से देखेंगे। लेकिन उससे पहले ये आपके कुछ questions हैं। इनको देखें ज़रा इनकी answer। अच्छा जी पहला question था कि In which environment Osmo regulators live? सवाल ये था कि जो Osmo regulators हैं किस तरह के environment में रहते हैं। बिल्कुल simple कोई rocket science नहीं है। ये Osmo regulators हैं। इन्होंने regulate करना ही करना है। चाहे इनको external environment hypotonic मिल जाए, hypotonic मिल जाए। इनका काम है कि इन्होंने regulate करना है, इन्होंने maintain करना है। तो जब इन्होंने करना ही maintain है, तो इनके लिए कोई condition नहीं है, जाए वो aquatic में marine water हो, fresh water हो, या tertial, अब हम जो हैं, हम भी Osmo regulator हैं। हम जो हैं, ये tertial organism, tertial animals हैं, हमने fresh water fishes पढ़ी हैं, marine water fishes पढ़ी हैं, वो सारी क्या कर रही हैं, कि यानि regulate कर रही हैं, किसे के पास पानी ज़्यादा चला गया है, किसे के पास water ज़्यादा चला गया है, किसे के पास star ज़्यादा चले गया हैं, ये सारी मिलकी regulate कर रही हैं, तो लहादा जो Osmo regulators हैं, हर तरह की environment में पाए जा सकते हैं, ठीक है, Osmo regulators हर तरह की environment में रह सकते हैं, इक लिए condition नहीं है, जो isotonic होते हैं, वो एक अलग कैसे कि वो ऐसी जगा डूबते हैं जो जगा उनकी internal environment के लहाज से isotonic हो लहादा Osmo Regulators क्या करेंगे no issue यह regulate कर लेंगे इनके लिए मसला नहीं है लहादा यह हर जगा पर पाई जा सकते हैं अगला question है कि why do Osmo Regulators excrete salt always in hypertonic environment and water in hypertonic environment question है कि जो Osmo Regulators होते हैं हमेशा salt को hypertonic environment में और water को hypertonic environment में ही क्यों excrete करते हैं बहुत ही simple है इसमें कोई rocket science नहीं है कि एक animals अब यह मेरी surrounding है अब यहाँ पानी ज्यादा है तो पानी जो है Osmos से body में जाने की कोशिश करेगा external environment से internal environment में जाने की कोशिश करेगा अब मैं Osmo Regulator हूँ मेरी body जो है flooding of water को बाहर निकालने की कोशिश करेगी अब देखो कि उठाया कहां से जा रहा है hypertonic से उसको excrete भी उसी hypertonic के अंदर ही किया जा रहा है अब अगर मैं बात करो साल्ट की अब let's suppose के साल्ट से ज्यादा होते है hypertonic environment के अंदर अब अगर साल्ट को hypertonic environment से उठाया जा रहा है उनको excrete भी वहीं किया जाएगा कि जहां से कोशीज ज्यादा पेवाने पे body में चली जाती है उसको excrete भी वहीं किया जाता है पिर छोटी से example देता हूँ आपको let's suppose यह मेरे पास एक cell है A और यह एक cell है B ठीक है अब मैं यह दो तरह किदर external environment रखता हूँ एक मेरे पास है hypertonic hypertonic environment का मतलब है हमें पता है कि यहां sarts ज्यादा होते है ठीक है और water कम होता है यह external environment क्या कहलाता है यह external environment कहलाता है hypertonic environment जिसमें sarts ज्यादा हो और पानी कम हो अच्छा जी let's pause यहां से अच्छी देखें यह मेरे पास sarts है these are sarts ठीक है अब यह sarts यहां से हमें पता है कि जहां एक चीज ज्यादा होती है तो वो ज्यादा से कम वाले राके की तरफ जाती है osmosis का rule है लें जी अब यह sarts हो है यहां से इस cell के अंदर जाएगा चला गया cell के अंदर अब जब cell के अंदर चला गया है तो its mean के इसके पास sarts extra चला गया है यानि इसके पास जो sarts है इसकी normal amount से ज्यादा चला गया है अब यह cell क्या करेगा इसको बाहर excrete करेगा बाहर क्या करेगा excrete हमें पता है कि बाहर कौन सा environment है hypertonic लहाजा इसको उठा भी वहीं से रहा है और इसको फैंक भी उसी hypertonic environment में ही रहा है ठीक है लेकिन बटा एक बात याद रखनी है कि जो sarts होते हैं salutes होता है जो ये खुद बाखुद मूव नहीं करता ये solvent जब एक proper solvent होता है हमारे पास किसी भी salutes को solvent को salutes determine करवाता है अब ये जो salutes है हमारे पास sarts से इसको एक aqueous medium चाहिए मूव करने के लिए हाँ हमने पीछे पढ़ा है कि कुछ जो मचलिया होती है वो actively भी इसको उठा सकती है gills के through भी या इसको कुछ dietary जो है हाइपर्टॉनिक से और release भी इसी हाइपर्टॉनिक में ही किया जाएगा अच्छा जी दूसरा case है कि जो पानी होता है water in hypotonic environment कि पानी को hypotonic environment के अंदर ही क्यों excret किया जाता है हमें पता है कि hypotonic environment कौन सा है ऐसा environment जहां पे salts कम हो और water क्या हो ज्यादा salts कम इसका उल्ट हो जाएगा अब जो water होगा these are water अब ये पानी cell के अंदर जाने की कोशिश करेगा चलागए cells के अंदर अब cells के अंदर तो flooding of water हो जाएगी उसकी normal limit से पानी ज्यादा हो जाएगा लेकिन ये osmore regulator है due to the property of osmore regulators they excrete their extra water in their external environment अब ये क्या करेगा यहां से अपने extra water को बाहर निकालेगा क्योंकि osmore regulator है इसने water की और 60 ही concentration को maintain करना है लेंगी ये बाहर excrete कर रहा है किस चीज़ को water को लेकिन यहां भी कौन सा environment है hypotonic यहां भी कौन सा environment है hypotonic ही हमने क्या conclude किया कि जहां से किसी चीज़ को उठा रहा है वहीं उसको excrete कर रहा है हमने पिछले लेक्चर में marine water fishes पड़ी थी हमने bonny fishes पड़ी थी cartilage fishes पड़ी थी fresh water fishes पड़ी थी वो fishes जिस तरह की external environment में रह रही हैं वहां से जो चीज़ एक normal level से ज्यादा उनकी body में चली जाती है फिर उसको excrete भी वहीं करते हैं जैसे हमने marine water fishes के अंदर पड़ा कि salts उनकी body में ज्यादा चला जाता है और salts को फिर वो उसी hypertonic environment के अंदर ही release करती है ठीक है तो यह इसका answer था कि जो चीज़ जहां से उठा रही है उसको वहीं excrete करेंगी वो अगला हमारा question number 3 है इसको देखें दरा यह भी simple है कि if osmore regulators face the shortage of water and salts how they will compensate कि अगर osmore regulators के पास salts और water की shortage हो जाए तो किस तरह उसको compensate करेंगे बहुत बहुत ही simple इसको भी मैं समझाता हूँ आपको यह मेरे पास cell A और यह cell B अच्छा जी ठीक है तो पहली condition ऐसा environment जहां पे shortage of water हम यह ले ले लेते है shortage of water यानि cell के अंदर जो है पानी की कमी है cell के अंदर पानी की कमी है its mean के यह कौन सा environment है hyper hypertonic environment है ठीक है अब अगर अंदर hypertonic environment है तो इसका old क्या होगा इसका जो external environment होगा इसके external environment के अंदर अब यहां अगर अंदर hypertonic है तो इसका external क्या होगा hypotonic external environment कौन सा होगा hypotonic है अंदर hypertonic है पानी की कमी है लेकिन बाहर क्या है hypotonic है अब यहां concentration gradient build up हो चुका है कि ज्यादा concentration वाले अलाके से यहां water ज्यादा है और अंदर पानी की shortage है पानी कमी है अब यहां से पानी जाएगा cell के अंदर और इस shortage को पूरा करेगा ठीक है कि यहनि उल्ट होता है अगर अंदर hypertonic है तो बाहर hypertonic है हमने पढ़ा है कि पानी osmosis के तुरू ज्यादा अलाके से कम अलाके की तरफ चला जाता है और यह different organism के अंदर different strategies होती है कि उन्हें पानी को किस तरह लेना है पीछे हमने fishes की वात पड़ी थी कि fishes जो है अब osmosis के थुरू भी पानी उनकी body surface से भी चला जाएगा और वो क्या करेंगी कि जो होता है वो जो उनका urine होता है वो भी वो क्या करते हैं कि concentrated बनाना शुरू कर देते हैं ताकि पानी जो है उसको loss ना होने जो जितना concentrated urine होगा इसमीन पानी उनकी body में ज्यादा secure होगा ज्यादा conserve होगा ठीक है और इसके बरक्स दूसरा case हमारे पास कौन सा है के shortage of salts अब यह ऐसा environment है यहाँ shortage है salts की अगर यहाँ shortage है salts की तो यहाँ एक चीज ज्यादा होगी पानी इसमीन यह कौन सा environment है हमारे पास hypotonic अब अंदर hypotonic आ गया तो इसका external environment कौन सा होगा इसका external होगा hyper hypotonic इसका उल्ट हो जाएगा ठीक है आप देखें जी अगर अंदर hypotonic environment है और बाहर hypotonic environment है इसको shortage किस चीज की है salt की इस मीन के hypotonic के अंदर जो salts होते है वो क्या होते हैं ज्यादा ठीक है और पानी कम ऐसे ही है आप देखो यहां salts ज्यादा है और यहां salts कम और यहां भी consideration ingredient क्या है किस ज्यादा से कम वाले अलाके की तरफ 600 है वो मूव करेगा लेजी पानी 600 है वो बाहर से सेल के अंदर चला जाएगा अब एक चीज का ख्याल रखना है कि साल्ट पानी की तरह खुद वाखुद मूव नहीं कर सकते पानी तो ठीक है खुद चला गया लेकिन साल्ट कभी भी खुद अकेले मूव नहीं कर सकते इनको एक्वस मीडियम चाहिए और एक्वस मीडियम में तो पानी कम है अलाड़ी तो यह हमने पीछे पढ़ा था फिशिस क्या करती है इस साल्ट को एक्टवली इठाती है यानि उन्होंने करना क्या है कि यानि अंदर साट सो हैं कम है ना बाहर ज्यादा है तो यह उल्ट हो गया करस्टेशन ग्रिडिंट का कि जैसे यहां से मैं मार कर छोड़ू तो यह नीचे जाएगा नो एक्सपेंडिचर ओफ एनरजी लेकिन काम से ज्यादा वाले लाके की अब यहां काम में बाहर से मैं इसको यानि यह अनरजी यूज़ करेंगा जब अपनी तरफ को चीज़ लेकिन आएगा तो यानि मैं नीचे से इसको उपर फैंग गए तो मुझे एनरजी लगाना पड़ेगी तो एक्टिवली इंटेक करेंगे actively intake sards अपनी बाडी में यह intake करेंगे और इनका यूरन होगा उसको वो क्या करेंगे delute बनाएंगे यानि sards को अपनी बाडी में conserve करेंगे इनका urine क्या होगा delute urine होगा ठीक है यानि इसमें sards कम होंगे और कहता है कि ये ऐसा खाना खाएंगे intake salty food यानि ये ऐसा खाना खाएंगे जिसके अंदर जो है वो salts ज्यादा हो हमने marine water fishes के अंदर भी पढ़ा था कि वो fishes gills के through भी salts को intake कर लेती है ठीक है तो कुछ physics जो है वो actively intake कर लेती है और कुछ physics जो है वो passively भी intake कर लेती है salts को passively mean के concentration gradient जो है उसके एक जो है अगर energy use हो रही है या नहीं हो रही है तो उन्होंने क्या करना है salts को intake कर लेना है intake salt through gills ठीक है अगर तो concentration gradient build up हो गया है तो ज्यादा से कम की तरफ no expenditure of energy अगर तो organism को खुद उसको खींच रहा है तो फिर उसको energy लगाना पड़ेगी अब देखो के वो खुद कैसे खींचेगा अगर तो वो salts पानी के साथ हालो के आ रहा है तो फिर no expenditure of energy अब जब वो खुद अपनी ज़रूरत के according उसको खींच रहा है तो फिर sometime उसको work done करना पड़ता है तो sometime क्या होता है कि अगर water available हो जाए तो salts पानी के साथ आड़प होके वो खुद ही osmosis के थूरू उसकी body में चला जाता है लेंजी concentration gradient के थूरू इन्होंने अपनी salt की ज़रूरियात को भी पूरा किया urine को delude बना लिया salts को conserve किया इन्होंने क्या किया intake किया salts को gills के थूरू वो भी salts body में चलेगे खाना ऐसा खाया जिसमें salts थे वो भी salts body का हिस्सा बने तो इस तरह इनकी body में जो salts की deficiency थी वो पूरी हो जाएगी लेंजी पानी की deficiency भी पूरी और salt की deficiency भी पूरी इसी बना पर हम इनको क्या कहते हैं Osmo Regulators अच्छा जी आप बारें जरा हमारे topic की तरफ nature of excretory products ठीक है बहुत ही असान topic है habitat with excess water supply हमने इसको तीन तरह से पढ़ना है जहां पानी बहुत ज्यादा हो ठीक है जहां moderate हो और जहां ना होने की परापर हो तो यहां definition के लहाद से important देखे ज़रा यहां nitrogenous waste क्या होगा अमोनिया जहां पानी बहुत ज्यादा होता है वहां nitrogenous waste ammonia होता है तो कह रहा है कि phenomenon of removing ammonia from body is known as immunotality ठीक है immunotality तो यहांई body का waste nitrogen का body से निकलना ammonia की farm में वो क्या कहलाता है immunotality और animals की body से nitrogenous waste का ammonia की farm में निकलना immunotality कहलाता है और ऐसे animals जो nitrogenous waste को ammonia की farm में release करते हैं ऐसे animals को immunotality animals कहते हैं तो water requirement इसके लिए पानी कितना चाहिए यानि एक gram ammonia को body से बाहर निकालने के लिए 500 ml water चाहिए और इसी तरह कहरा है कि 2 gram ammonia को body से बाहर निकालने के लिए 1 यह 1000 ml water चाहिए हमें इसकी example हमारे पास है aquatic animals और invertebrates इसी तरह इधर same just like हम वो environment जहां पानी ना तो बहुत ज्यादा हो ना बहुत ही कम हो यहां nitrogenous waste है urea ठीक है तो कह रहा है कि phenomenon of removing urea from body is known as urotally यानि ऐसा अमल जिसमें nitrogenous waste को urea की farming body से बाहर निकाला जाता है ऐससे phenomena को हम urea और टैली कहते हैं ठीक है और ऐससे animals जो nitrogenous waste को urea की farming body से बाहर निकालते हैं उनको urea को टैलीक animals कहते हैं ठीक है इसके लिए water जो है requirement है यह MCQ उसके लिए important है इसको याद रखना है कि 1 gram urea को बाहर निकालने के लिए हमें 50 ml water चाहिए ठीक है और 2 gram urea को बाहर निकालने के लिए 100 ml water चाहिए example हमारे पास mammals है sharks और amphibian है तो यह definition is important है ureotally क्या है ureotally क्या है immunotally क्या है immunotally क्या है इसी तरह either habitat with shortage of water ठीक है आफ रमोविंग ureoc acid from body नाउन एल ureco-talic ठीक है और animals जो ureoc acid को release करते हैं ureco-talic animals ठीक है यहाँ ureotally और यह ureco-talic और water requirement कि 1 gram ureoc acid को body से बाहर निकालने के लिए 1 ml water चाहिए इसी तरह 2 gram ureoc acid को निकालने के लिए 2 ml water चाहिए example है हमारे पास birds, reptiles, snails वगरा कुछ भी मुश्कल नहीं था definition के लहाँ से ही important है ammoniotally, ammoniotally, ureotally, ureotally, ureotally urecotally, urecotally इनमें sometime वो difference पूछ लेता है इसको आपने अच्छे से देख लेना है समझ लेना है Thank you, Allah Hafiz इसके लेंगे नहीं बादा